साथियों, आज बात करेंगे आरटीई एप्लीकेशन फॉर्मों के बारे में। आरटीई के एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं दोस्तों। सत्र 2024-25 के दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं, जिनको डिटेल से हम आज इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। सबसे पहले बात करते हैं प्रवेश प्रक्रिया की। तो प्रवेश प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों। एडमिशन है वो आपका 25 परसेंट का और 75 परसेंट का रेशो होता है, जिसमें सशुल्क विद्यार्थी 75 परसेंट और आरटी यानी फ्री एडमिशन से आपके 25 परसेंट स्टूडेंट लिए जाते हैं। आप यदि पहले फॉर्म फिल करते हो तो संभव है कि आपका जो स्कूल में एडमिशन है फर्स्ट चॉइस पे आपका जल्दी हो जाए। बात करते हैं प्रवेश के लिए पात्रता की। तो आरटी अधिनियम के अंतर्गत निःशुल्क सीटों पर प्रवेश के लिए बालकों की पात्रता की शर्त इस प्रकार है दोस्तों। 2.1 पॉइंट में दिया हुआ है, बालक गैर सरकारी विद्यालय के आसपास के परिक्षेत्र यानी कैचमेंट एरिया में निवास करने वाला होना चाहिए। आरटी नियमों के अनुसार विद्यालय का जो परिक्षेत्र कैचमेंट एरिया है शहरी क्षेत्रों में संबंधित स्थानीय निकाय अर्थात नगर निगम, नगर परिषद, नगर पालिका जैसी भी स्थिति हो तथा ग्रामीण क्षेत्रों में संबंधित ग्राम पंचायत निर्धारित किया गया है। प्रवेश के समय शहरी क्षेत्रों में विद्यालय से संबंधित वार्ड तथा ग्रामीण क्षेत्रों में विद्यालय से संबंधित गांव के निवास करने वाले बालक बालिकाओं को प्राथमिकता दी जाती है। दोस्तों, किसी भी स्थिति में विद्यालय से संबंधित शहरी निकाय ग्राम पंचायत से बाहर निवास करने वाले बालक बालिकाओं को उस विद्यालय में प्रवेश के लिए पात्र नहीं माना जाएगा। ऐसे बालक जिनके अभिभावक की ढाई लाख रुपए से आय कम है, वो ओबीसी कैटेगरी के लोग भी इसमें अपने बच्चों के लिए आरटी का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, आरटी का फॉर्म लगा सकते हैं। उनमें अनुसूचित जाति के बालक, अनुसूचित जनजाति के बालक, अनाथ बालक, एचआईवी अथवा कैंसर से प्रभावित बालक, युद्ध विधवा के बालक और इसी तरह से आपके ओबीसी से है जो उनके लिए ढाई लाख रुपए से जिनकी आय कम है उनके बच्चों के लिए भी ये एप्लीकेशन फॉर्म आप फिल कर सकते हो। दोस्तों, आगे बात करते हैं प्रवेश के लिए जो आपकी बच्चों की एज है उसके बारे में। एज में अब की बार संशोधन किया गया है दोस्तों। जो प्री प्राइमरी में एज है वो तीन वर्ष से अधिक परंतु चार वर्ष से कम, यानी तीन से और चार वर्ष के मध्य की आयु वाले बालक ही आरटी का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। इसकी आयु की गणना इकतीस जुलाई 2024 को आधार मानकर की जाएगी। और जिसमें फर्स्ट क्लास में एडमिशन के लिए बच्चे की आयु छः वर्ष से अधिक परंतु सात वर्ष से कम ली जाएगी। ये भी आयु का आधार इकतीस जुलाई 2024 को आधार मानकर ली जाएगी। दोस्तों, आयु का जो मैटर है वो मेरी समझ से बाहर है, क्योंकि इसमें अधिकांशतः बच्चे इस एज क्राइटेरिया से बाहर हो चुके हैं। बालक बालिकाओं के निवास संबंधी प्रमाण पत्र में मूल निवास प्रमाण पत्र, मतदाता पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, बिजली का बिल, ये भी छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए दोस्तों। पानी का बिल भी छः महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। दोस्तों, यदि आपके वार्ड का परिसीमन हुआ है तो उसके लिए इसमें एक फॉर्मेट दिया हुआ है, वो फॉर्मेट आप फिल करके मूल निवास के साथ आपको अटैच करना होगा। बात करते हैं दोस्तों निःशुल्क प्रवेश हेतु आयु के सबूत के लिए दस्तावेजों की। उनमें सबसे पहले आपका आता है जन्म प्रमाण पत्र। यदि आपके पास जन्म प्रमाण पत्र नहीं हो, उसके बाद आपके पास सेकंड नंबर पर होना चाहिए अस्पताल सहायक नर्स और दाई का अभिलेख या आधार कार्ड या आंगनबाड़ी अभिलेख। इनमें से कोई भी एक दस्तावेज आपके आयु के प्रूफ के लिए होना चाहिए। इस बार आरटीई के आवेदन 50 जिलों के आधार पर ही भरे जाएंगे दोस्तों। दोस्तों, एडमिशन का टाइम फ्रेम नीचे दिया हुआ है। ये एप्लीकेशन फॉर्म 3 अप्रैल 2024 से स्टार्ट होकर के 21 अप्रैल 2024 तक जारी रहेंगे। आप अभिभावक इस मध्य में ये एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हो। ऑनलाइन लॉटरी है बालकों के प्रवेश के या वरीयता क्रम निर्धारण का, वो 23 अप्रैल 2024 को जारी की जाएगी। अभिभावकों द्वारा ऑनलाइन रिपोर्ट 23 अप्रैल से 30 अप्रैल तक की जानी। विद्यालय द्वारा आवेदन पत्रों की जो जांच है 23 अप्रैल से 6 मई के मध्य में की जाएगी। अभिभावकों द्वारा दस्तावेजों का संशोधन 23 अप्रैल 2024 से 12 मई 2024 तक किया जाएगा। दोस्तों, आपके द्वारा जो फिल किए गए एप्लीकेशन में यदि किसी प्रकार की त्रुटि रह जाती है तो उसके लिए आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक संदेश प्राप्त होगा। सात दिन के अंदर संशोधित दस्तावेज अपलोड किए जाने होंगे। यदि यदि आपने वो दस्तावेज अपलोड नहीं किए तो आपका ऑटोमेटिक रिजेक्ट कर दिया जाएगा। दोस्तों, आगे बात करते हैं अभिभावकों द्वारा किए जाने वाले कार्यों की। तो आप W W Raj P S P dot N I C dot in website पर जाकर ये फॉर्म फिल कर सकते हो। साथ में आप आपके प्ले स्टोर से Rajasthan private school app download करके भी ये फॉर्म आसानी से फिल कर सकते हो। ध्यान रहे कि बालक जो आरटीई के तहत किसी भी विद्यालय में प्रवेश ले चुके हैं वे पुनः आवेदन नहीं कर सकते, इसलिए आप जिम्मेदारी से ये फॉर्म फिल करें दोस्तों, क्योंकि एक बार रजिस्ट्रेशन होने के बाद में आप उस स्टूडेंट का दोबारा रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। आगे बात करते हैं दोस्तों आवेदन के समय वांछित दस्तावेज अपलोड किए जाने की। तो इस हेतु आवेदन फॉर्म के साथ बालक का फोटो, बालक का आयु प्रमाण पत्र, अभिभावक का निवास स्थान संबंधी प्रमाण पत्र, अभिभावक का जाति संबंधी प्रमाण पत्र, बालक का आधार कार्ड अथवा आधार पंजीयन रसीद, बालक के माता पिता के संरक्षण या एचआईवी से प्रभावित होने की रिपोर्ट, बालक बालिका के माता पिता या संरक्षण के कैंसरग्रस्त होने की रिपोर्ट, बालक की माता के युद्ध विधवा होने का प्रमाण पत्र, अभिभावक की वार्षिक आय का प्रमाण पत्र, बीपीएल प्रमाण पत्र, बालक के अनाथ होने संबंधी घोषणा, बालक का निःशक्तजन संबंधी प्रमाण पत्र दस्तावेज नियम अनुसार अपलोड करने होंगे। दोस्तों, इनकम का जो प्रमाण पत्र है, आय प्रमाण पत्र, वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में अपलोड किया हुआ है, आप वहां से क्लिक करके ये निकाल सकते हो। साथियों, एप्लीकेशन फॉर्म आपको किस तरह से फिल करना है ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।